नमस्कार साथियों, polytechnic Pathshala में आप सभी का स्वागत है। Switch gear and protection subject में जो है आप लोगों को दूसरा चैप्टर पढ़ाया जा रहा है जिसका नाम है switchgear. इसमें आज आपको डिस्टेंस रिले के बारे में क्या करेंगे, पढ़ाएंगे, ठीक है। डिस्टेंस रिले जो होता है ना, ये ट्रांसमिशन लाइन के प्रोटेक्शन के लिए यूज किया जाता है। जैसे हाई वोल्टेज ट्रांसमिशन लाइन हो गया तो उसी में इसका क्या किया जाता है, ट्रांसमिशन और distribution line, high voltage transmission और डिस्ट्रीब्यूशन लाइन के प्रोटेक्शन के लिए क्या किया जाता है, यूज किया जाता है, ठीक है। तो आप इसके डिफिनीशन में लिख सकते हैं, वह रिले जिसका ऑपरेशन जिसका ऑपरेशन वह रिले जिसका operation fault point fault point तथा रिले कनेक्टिंग पॉइंट तथा relay connecting point, fault point तथा रिले कनेक्टिंग पॉइंट के बीच के सर्किट की के बीच के सर्किट की के बीच के सर्किट की इम्पीडेंस पर निर्भर करता है। सर्किट की इम्पीडेंस पर डिपेंड करता है करता है उसे डिस्टेंस रिले उसे डिस्टेंस रिले और इम्पीडेंस रिले कहते हैं कहते हैं। समझ में आया? जैसे मान लीजिए ये हमारी कोई लाइन है और यहाँ पे हमारा रिले जुड़ा है, क्या है, रिले, और यहाँ पे हमारा क्या हुआ है, फॉल्ट हुआ है, ठीक है। ये हमारा फॉल्ट पॉइंट है। तो फॉल्ट पॉइंट से लेकर के इस रिले के कनेक्टिंग पॉइंट के बीच का जो डिस्टेंस है डी, समझ में आया, इस डिस्टेंस के इम्पीडेंस हमारा क्या होगा, समानुपाती होगा।
तो इनके बीच डिस्टेंस पे डिपेंड करेगा या फिर आप कह सकते हैं कि इम्पीडेंस पे क्या करेगा, डिपेंड करेगा, क्योंकि इम्पीडेंस लाइन की लंबाई पर क्या करता है, डिपेंड करता है, ठीक है। लाइन की लंबाई बढ़ेगी तो इम्पीडेंस हमारा क्या होगा, बढ़ेगा, लंबाई कम होगी तो इम्पीडेंस क्या होगा, कम होगा। तो वही चीज़ यहाँ पर लिखा गया है कि वह रिले जिसका operation fault point fault point तथा रिले कनेक्टिंग पॉइंट के बीच सर्किट की इम्पीडेंस पर डिपेंड करता है, उसे डिस्टेंस रिले और इम्पीडेंस रिले के नाम से क्या करते हैं, जानते हैं, ठीक है। और यह रिले डेफिनिट distance relay भी कहलाती है, यहाँ पर लिख सकते हैं यह रिले यह रिले डेफिनिट distance relay भी कहलाती है, कहलाती है, क्योंकि यह सर्किट की एक निश्चित दूरी, क्योंकि यह सर्किट की एक निश्चित दूरी, एक निश्चित सर्किट की एक निश्चित दूरी की इम्पीडेंस तक के लिए निश्चित डिस्टेंस, डिस्टेंस की इम्पीडेंस, डिस्टेंस की इम्पीडेंस तक के लिए ऑपरेट होता है, ऑपरेट होता है, ठीक है। देखिए ये जो हमारा रिले है ना, एक निश्चित दूरी जो फिक्स किया गया है उसी के अंदर ही फॉल्ट होगा, तभी जाके ये क्या करेगा, वर्क करेगा। अगर उस दूरी से बाहर अगर फॉल्ट हो रहा है तो ये वर्क नहीं करेगा ये रिले, समझ में आया। तो वही करा कि एक निश्चित डिस्टेंस की इम्पीडेंस तक के लिए ही ये क्या होती है, ऑपरेट होती है, समझ में आया। तो अब जैसे मान लीजिए ये हमारी ट्रांसमिशन लाइन है, अब प्रोटेक्शन एरिया जो हम इस इम्पीडेंस के द्वारा प्रोवाइड कर रहे हैं वो यहाँ से यहाँ तक है। अब यहाँ पे हमारा क्या है, रिले जुड़ा है, रिले जुड़ा है, समझ में आया। हम तमाम प्रकार सारे सर्किट ब्रेकर जुड़े हैं। तो यहाँ से यहाँ तक की लंबाई क्या है, एल है, या फिर डिस्टेंस क्या है, डी है, समझ में आया।
तो अगर फॉल्ट अगर फिक्स किया गया है ए और बी, तो ए और बी के बीच अगर फॉल्ट होगा तभी जाके रिले हमारा ऑपरेट होगा। अगर बी के बाहर फॉल्ट होगा या फिर ए के बाहर फॉल्ट होगा तो हमारा रिले जो है ऑपरेट नहीं होगा, इसका ये कहने का मतलब है। तो एक निश्चित डिस्टेंस की इम्पीडेंस के लिए ही ये रिले क्या होता है, ऑपरेट होता है, ठीक है। अभी इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, अभी तो प्रोटेक्शन सिस्टम आपको पढ़ा नहीं रहे हैं, बस इसके बाद प्रोटेक्शन सिस्टम ही आप चालू होने वाला है, ठीक है। इसको मैं मिटा दे रहा हूँ, थोड़ा यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ। इस रिले का प्रचालन, इस रिले का प्रचालन, प्रचालन वी तथा आई, वी तथा I ratio, V I ratio पर डिपेंड करता है, पर डिपेंड करता है। समझ में आया? तो यहाँ पर जो इम्पीडेंस होता है, अगर देखेंगे कि impedance, impedance is directly proportional V बटे आई होगा आपका। तो, तो अब यहाँ पे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल डी है आपका, या फिर आप कह सकते हैं कि impedance is directly proportional distance. देखिए इम्पीडेंस जो होता है वो डिस्टेंस के समानुपाती होता है, तो वी तथा आई भी क्या होता है, इम्पीडेंस के बराबर होता है। तो वोल्टेज, इसका मतलब क्या है कि इस रिले में एक वोल्टेज एलिमेंट होगा और एक करंट एलिमेंट होगा। तो वोल्टेज तथा करंट का जो रेशियो होगा इम्पीडेंस बनाएगा, और इम्पीडेंस डिस्टेंस के भी क्या होता है, समानुपाती होता है, ठीक है। तो ये चीज़ आप नोट कर लीजिएगा। इसको मैं मिटा दे रहा हूँ, हो गया। अब यहाँ पे ध्यान से देखिए, यदि V तथा I का रेशियो, यहाँ पे देखिए, यदि V I ratio, ratio pre determined value, वैल्यू से लेस होगा तो, प्री डिटरमाइंड वैल्यू से क्या होगा, लेस होगा तो, लेस होगा तो रिले ऑपरेट होगा। प्री डिटरमाइंड वैल्यू, एक प्री डिटरमाइंड वैल्यू है जो ये फिक्स किया गया है कि इससे बाहर जो है रिले हमारा, इससे ऊपर अगर वी तथा आई का रेशियो इससे ऊपर होगा, ठीक है, तो वो नहीं ऑपरेट होगा। वी तथा आई रेशियो का मतलब क्या है, इम्पीडेंस। इम्पीडेंस का मान प्री डिटरमाइंड वैल्यू से अगर क्या होगा, कम होगा, pre determined value, pre determined value से क्या होगा, कम होगा इम्पीडेंस का मान, तब तो ऑपरेट होगा। लेकिन अगर जेड का मान प्री डिटरमाइंड वैल्यू से क्या होगा, ज़्यादा होगा, तो ऑपरेट नहीं होगा। कारण क्या है, क्योंकि यहाँ पर इम्पीडेंस कम हो रहा है तो करंट यहाँ पे बढ़ जाएगा, तो ऑपरेटिंग फोर्स भी हमारा बढ़ जाएगा। और यहाँ पे क्या है, इम्पीडेंस बढ़ रहा है, तो इम्पीडेंस बढ़ेगा तो करंट घट जाएगा, तो ऑपरेटिंग फोर्स भी हमारा क्या हो जाएगा, घट जाएगा, तो रिले हमारा ऑपरेट नहीं हो पाएगा। ठीक है, आगे इसके बारे में और डिस्कस करेंगे। अभी इम्पीडेंस रिले या फिर डिस्टेंस रिले कंप्लीट नहीं हुआ है। तो एक वैल्यू दी गई है, इम्पीडेंस की एक ऐसी वैल्यू दी गई है, अगर उस वैल्यू से कम होगा वी तथा आई का रेशियो, we तथा आई रेशियो मतलब क्या है, इम्पीडेंस है, तो इम्पीडेंस का मान प्री डिटरमाइंड वैल्यू से कम होगा तो अब ऑपरेट होगा, कम होगा इम्पीडेंस कम होगा, करंट कम, करंट आपकी बढ़ जाएगी, ऑपरेटिंग फोर्स आपका बढ़ जाएगा। ठीक है, तो आपका रिले क्या हो जाएगा, ऑपरेट हो जाएगा। अगर इससे ज़्यादा होगा तो रिले हमारा ऑपरेट नहीं होगा। ठीक है, इस चीज़ को ध्यान में रखना पड़ेगा। अब यहाँ पे क्या है, थोड़ा इसका कॉन्सेप्ट हम लिख लेते हैं, थोड़ा इसका फिगर भी बना लेते हैं। फिगर बनाने के बाद ही आपको जो है समझ में आएगा। जैसे मान लीजिए ये हमारा आपका सोर्स है, ठीक है, ये चीज़ें आपको कोई समझाएगा नहीं, आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। सिलेबस आपको बहुत ही जल्दी कंप्लीट हो जाएगा, 10 से 12 दिन के अंदर हम सब पढ़ा देंगे। ठीक है, ये हो गया। और यहाँ पे भी आपका सी बी लगेगा, एक सी बी यहाँ पे भी लगेगा। ये तो आपका एक सी बी है, एक सी बी यहाँ पे लगेगा, एक सी बी आपका यहाँ पे लगेगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, एक करंट कॉइल है, एक करंट कॉइल है। तो यहाँ पे हमारा क्या है, ठीक है, ये रिले है, इम्पीडेंस रिले है, ये रिले है। तो रिले में ये कॉइल का सिरा आकर के इसमें जुड़ जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ से एक हमारा टर्मिनल निकलेगा और यहाँ से एक हमारा जो है बाइंडिंग निकलेगी, ये ग्राउंडेड हो गई है। और ये हमारा क्या है, ये सी टी है, ये हमारा क्या है, सी टी है, ये हमारा ए है और हमारा क्या है, बी है। आगे भी लाइन है हमारी, ठीक है। तो ये हमारा रिले है, ये सी बी है, ये भी सी बी है, ये भी सी बी है और ये भी सी बी है। ये सोर्स साइड में सी बी लगा है और ये हमारी पूरी ट्रांसमिशन लाइन है, ठीक है। और ये ए है और ये क्या है, हमारा बी पॉइंट है। अब यहाँ पर जो एक इम्पीडेंस रखा गया है कि जैसे इसका डिस्टेंस मान लीजिए कितना होगा, डी होगा, डी डिस्टेंस होगा या एल डिस्टेंस होगा, जो भी होगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो है इन ए और बी के बीच अगर फॉल्ट होगा तभी जाके रिले ऑपरेट होगा, समझ में आया। अगर ए और बी के बाद फॉल्ट होगा, इधर फॉल्ट होगा या फिर इधर फॉल्ट होगा, तो रिले हमारा ऑपरेट नहीं होगा। कारण क्या है, क्योंकि अगर बाद में फॉल्ट हो रहा है तो रिले और फॉल्ट के बीच की डिस्टेंस बढ़ जाएगी, जिसकी वजह से इम्पीडेंस बढ़ेगा, करंट बढ़ जाएगा, तो करंट इम्पीडेंस बढ़ेगा तो करंट कम हो जाएगा, तो रिजल्टेंट जो टार्क प्रोड्यूस होगा वो जो है रिले को ऑपरेट नहीं करा पाएगा, समझ में आया। लेकिन अगर इसके अंदर फॉल्ट होगा तो डिस्टेंस कम हो जाएगी। मान लीजिए यहाँ पे फॉल्ट हुआ तो इसकी अपेक्षा तो डिस्टेंस कम ही रहेगा, तो डिस्टेंस कम होगा, इम्पीडेंस कम होगा, करंट बढ़ जाएगा, ऑपरेटिंग फोर्स या रिजल्टेंट फोर्स बढ़ जाएगा, तो उस कंडीशन में रिले हमारा क्या हो जाएगा, ऑपरेट हो जाएगा और सर्किट ब्रेकर को ऑपरेट करा देगा वो, ठीक है। तो इसके अंदर अगर फॉल्ट होगा तो रिले ऑपरेट होगा, इसके बाहर अगर फॉल्ट हो रहा है तो रिले हमारा ऑपरेट नहीं होगा। तो इसको थोड़ा डिफाइन करते हैं अच्छे तरीके से कि पहले इस ये जो हमारा रिले है इसमें कितने एलिमेंट होते हैं उसके बारे में क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। जब इम्पीडेंस का मान एक निश्चित मान से कम होता है, इम्पीडेंस का मान एक निश्चित मान से, एक निश्चित मान से कम होता है। इम्पीडेंस का मान एक निश्चित मान से क्या होता है, कम होता है, तो यह रिले ऑपरेट होता है, तो यह रिले ऑपरेट होता है। ठीक है, तो यह रिले क्या होता है, ऑपरेट। देखिए मान लीजिए यहाँ पे कोई फॉल्ट हो गया है, यहाँ पे हमारा क्या हो गया है, फॉल्ट हो गया है। ये फॉल्ट पॉइंट हमारा है, फॉल्ट पॉइंट एफ वन। ठीक है, यहाँ पे हमारा क्या हो गया है, फॉल्ट हो गया है। अभी उसको मैं बनाना भूल गया था, इस वजह से मैं बना दिया आपको। इस रिले में दो एलिमेंट होता है। देखिए ये जो हमारा रिले है ना, इसमें दो एलिमेंट, एक ये वाला और एक ये वाला। इस रिले में दो एलिमेंट होता है, इस रिले में दो एलिमेंट एलिमेंट होता है। पहला current element, current element element जो सीटी से जुड़ा होता है, जो सीटी से, ये हमारा सीटी है, ठीक है, सीटी से जुड़ा होता है, जुड़ा होता है, तथा दूसरा वोल्टेज एलिमेंट होता है, वोल्टेज एलिमेंट एलिमेंट होता है जो जो किससे जुड़ा होता है, वोल्टेज एलिमेंट होता है जो पीटी से जुड़ा होता है, जो पीटी से जुड़ा होता है, ठीक है। देखिए इसमें पूरा सर्किट आपको बनाकर दिखाया नहीं गया है, लेकिन यह है कि पीटी यहीं कहीं आपका क्या हुआ है, लगा हुआ है, ठीक है। तो ये जो हमारा वोल्टेज एलिमेंट होता है वो पीटी से जुड़ा होता है और जो करंट एलिमेंट होता है वो सीटी से जुड़ा होता है, समझ में आया। तो ये ये पूरा हमारा रिले ही है, ये हमारा पूरा क्या है, रिले है। तो ये वाला देखिए, ये वाला एलिमेंट करंट एलिमेंट है तो ये सीटी से जुड़ा है और ये वाला एलिमेंट हमारा पीटी से जुड़ा है। पीटी यहीं पर कहीं पर क्या हुआ, लाइन में लगा हुआ है, ठीक है, उसको दिखाया नहीं गया है। तो पीटी से क्या होता है, जुड़ा होता है। अब देखिए सिंपल सी बात है, अब रिले में पीटी में पीटी में वोल्टेज है आपका, रिले में आपका क्या होगा, उसमें सीटी में आपका करंट आएगी, तो करंट भी एक फोर्स डेवलप करेगा और वोल्टेज भी एक फोर्स डेवलप करेगा। मतलब पीटी के माध्यम से जो एलिमेंट जुड़ा हुआ है वो भी एक फोर्स डेवलप करेगा और जो हमारा जो एलिमेंट करंट एलिमेंट है उसमें करंट आएगी तो वो भी एक प्रकार का फोर्स डेवलप करेगा। ये दोनों का फोर्स जो है एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में होता है, तो किसी एक का फोर्स कम होगा या फिर क्या होगा, किसी एक का क्या होगा, ज़्यादा होगा, तो दोनों का एक रिजल्टेंट निकलेगा। अगर रिजल्टेंट जीरो आएगा तो रिले ऑपरेट नहीं करेगा, अगर रिजल्टेंट आएगा तो रिले हमारा क्या होगा, ऑपरेट होगा, ठीक है, जुड़ा होता है। तथा दूसरा वोल्टेज एलिमेंट होता है जो पीटी से जुड़ा होता है। दोनों के द्वारा लगने वाला बल, दोनों के द्वारा लगने वाला बल एक दूसरे के अपोजिट होता है। दोनों एलिमेंट के द्वारा उत्पन्न फोर्स, उत्पन्न फोर्स एक दूसरे के दूसरे के अपोजिट होता है, एक दूसरे के अपोजिट होता है, ठीक है। मतलब दोनों एलिमेंट के द्वारा जो फोर्स उत्पन्न हो रहा है वो एक दूसरे के क्या होता है, अपोजिट होता है। हो गया। अब देखिए नॉर्मल कंडीशन में, नॉर्मल कंडीशन में कि मतलब कोई भी सर्किट में कोई भी फॉल्ट नहीं है, तो वो हमारी कौन सी कंडीशन कहलाएगी, नॉर्मल कंडीशन। नॉर्मल कंडीशन में रिजल्टेंट, देखिए अब दो फोर्स हैं, मान लीजिए एक एफ वन फोर्स है इधर लग रहा है, एक हमारा एफ टू फोर्स जो है ऊपर की तरफ लग रहा है, तो दोनों एक दूसरे का अपोजिट हैं। तो जब दोनों फोर्स आपस में बराबर होंगे तो रिजल्टेंट जीरो होगा। जब दोनों में से कोई एक क्या होगा, ज़्यादा होगा, तो रिजल्टेंट हमें मिलेगा। तो जब रिजल्टेंट मिलेगा तो देखते हैं क्या होता है।
तो नॉर्मल कंडीशन में रिजल्टेंट फोर्स का मान इतना ज़्यादा नहीं होता है कि वो रिले को क्या करा सके, ऑपरेट करा सके। तो यही चीज़ यहाँ पर लिखना है, क्योंकि नॉर्मल कंडीशन में कोई भी फॉल्ट नहीं होता है, फॉल्ट तो एबनॉर्मल कंडीशन आएगी तब होगा। नॉर्मल कंडीशन में रिजल्टेंट फोर्स, रिजल्टेंट फोर्स का मान इतना ज़्यादा नहीं होता है, नहीं होता है कि इतना ज़्यादा नहीं होता है कि यह रिले को ऑपरेट करा सके। इतना ज़्यादा नहीं होता है कि ये रिले को क्या करा सके, ऑपरेट करा सके, ठीक है। नॉर्मल कंडीशन में भाई दोनों के द्वारा फोर्स प्रोड्यूस होगा, जब दोनों के द्वारा फोर्स प्रोड्यूस होगा तो उस कंडीशन में जो है उतना ज़्यादा फोर्स नहीं प्रोड्यूस होता है कि वो रिले को क्या करा जा सके, ऑपरेट करा जा सके। देखिए होता क्या है, अब जब फॉल्ट आ जाएगा लाइन में, क्या आ जाएगा, फॉल्ट करंट फ्लो करने लगेगी, तो करंट एलिमेंट में करंट का मान बहुत ही ज़्यादा क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, ठीक है। तो करंट एलिमेंट में करंट का मान इतना ज़्यादा बढ़ जाता है कि करंट एलिमेंट के द्वारा फोर्स बहुत ही ज़्यादा प्रोड्यूस हो जाता है। तो फोर्स बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस हो जाता है तो दोनों के बीच जो रिजल्टेंट फोर्स आता है वो काफ़ी ज़्यादा आता है, तो जिसकी वजह से रिले हमारा क्या हो जाता है, ऑपरेट हो जाता है। जब रिले ऑपरेट हो जाएगा तो सर्किट ब्रेकर को क्या करा देगा, ट्रिप करा देगा, ठीक है। इसको मैं मिटा दे रहा हूँ, सब लोग लिख लीजिए, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, माना फॉल्ट, फॉल्ट ए तथा बी के बीच एफ वन पॉइंट पर हुआ है, एफ वन पॉइंट पर हुआ है, ठीक है। अब ये जो फॉल्ट हमारा हुआ है एफ वन पॉइंट पे हुआ है, ये हमारा पॉइंट है एफ वन, ठीक है। तो एफ वन पॉइंट पे फॉल्ट हुआ है तो सिंपल सी बात है एरिया के अंदर फॉल्ट हुआ है, तो अब रिले का जो कनेक्टिंग पॉइंट है उसके और फॉल्ट के बीच में डिस्टेंस हमारा कम है। भाई सिंपल सी बात है, फॉल्ट अंदर हुआ है ना तो कम है, तो पॉइंट पे फॉल्ट हुआ है। इस कंडीशन में लेंथ कम होगी, इस कंडीशन में रिले के कनेक्टिंग पॉइंट कनेक्टिंग पॉइंट तथा फॉल्ट पॉइंट के बीच डिस्टेंस कम होगी, ठीक है। डिस्टेंस हमारा क्या होगा, कम होगा, क्योंकि अंदर फॉल्ट हुआ है तो डिस्टेंस कम होगा, जिससे Z is directly proportional D के अनुसार अनुसार इम्पीडेंस भी कम होगा, इम्पीडेंस भी कम होगा। Z कम होने से, Z कम होने से होने से करंट एलिमेंट में करंट एलिमेंट में करंट इंक्रीज हो जाता है, करंट एलिमेंट में करंट इंक्रीज हो जाता है, जिससे जिससे करंट एलिमेंट करंट एलिमेंट के द्वारा उत्पन्न फोर्स बहुत ज़्यादा होगा, ज़्यादा होगा, ठीक है। उत्पन्न फोर्स क्या होगा, बहुत ही ज़्यादा होगा।
इसलिए रिजल्टेंट फोर्स का मान क्या हो जाता है, बढ़ जाता है, जिससे रिजल्टेंट फोर्स ज़्यादा होता है। यहाँ पे लिखेंगे जिससे रिजल्टेंट फोर्स ज़्यादा हो जाता है। ठीक है, रिजल्टेंट फोर्स क्या हो गया, ज़्यादा हो जाता है। इसको मैं मिटा दे रहा हूँ, एक बार सभी लोग लिख लीजिए। रिजल्टेंट फोर्स क्या हो जाता है, ज़्यादा हो जाता है, जिससे रिले ऑपरेट हो जाता है, जिससे रिले ऑपरेट होकर अपना एमसी एफसी से सटा देता है, सटा देता है। ठीक है, तो रिले हमारा क्या हो जाता है, ऑपरेट होता है, जिससे जिससे ट्रिप कॉइल टीसी एनर्जाइज्ड हो जाता है, एनर्जाइज्ड हो जाता है। टीसी हमारा क्या हो जाता है, एनर्जाइज्ड हो जाता है, जिससे सीबी का, जिससे सीबी का एमसी एफसी से सेपरेट हो जाता है, सेपरेट हो जाता है। ठीक है, ये चीज़ है। तो डिस्टेंस पे डिपेंड कर रहा है। ठीक है, डिस्टेंस अगर एक प्री डिटरमाइंड डिस्टेंस जो निश्चित किया गया है, अगर उससे बाहर फॉल्ट होगा तो रिले ऑपरेट नहीं होगा। ठीक है, कहने का यह मतलब है, ये हो गया। तो ये रिले आपका यहीं पे क्या हो जाता है, समाप्त हो जाता है। ठीक है, डिस-, डिस्टेंस रिले आपके सिलेबस में था, इस वजह से मैंने डिस्टेंस रिले को पढ़ा। अब देखिए डिस्टेंस रिले को जो है, अब देखिए डिस्टेंस रिले जो होता है ना, ये तीन टाइप का होता है।
distance relay तीन प्रकार का होता है। पहला impedance relay, impedance relay, ठीक है। दूसरा आपका रिएक्टेंस रिले और तीसरा आपका mho relay, ठीक है। इसी को admittance relay भी बोलते हैं। इसी को क्या बोलते हैं? mho relay या admittance relay, ठीक है। impedance relay ये मीडियम ट्रांसमिशन लाइन में यूज किया जाता है। यह मीडियम टीएक्स लाइन में यूज किया जाता है, किया जाता है, ठीक है। अब मीडियम टाइम ट्रांसमिशन लाइन कहाँ से कहाँ तक है? 80 किलोमीटर टू 160 किलोमीटर, ठीक है। Medium transmission line. Reactance relay short transmission line, short TX line में यूज होता है, होता है, ठीक है। लेस देन, देखिए शॉर्ट ट्रांसमिशन लाइन की लंबाई कितनी होती है? लेस देन 80 किलोमीटर, 80 किलोमीटर या फिर less than 80 kilometre, up to 80 kilometre, यहाँ पर लिखेंगे अप टू 80 किलोमीटर, मतलब शॉर्ट ट्रांसमिशन लाइन जो है अप टू 80 किलोमीटर तक होता है, एबव 160 किलोमीटर। तो reactance relay short transmission line में यूज होता है, तो यहाँ पर ये लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन में यूज होता है, लॉन्ग टीएक्स लाइन में यूज होता है, ठीक है। ये लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन में क्या किया जाता है? यूज किया जाता है। और लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन की लेंथ क्या होती है? एबव, एबव 160 किलोमीटर होती है, ठीक है।
इसका अलग अलग वोल्टेज रेटिंग भी होता है। अब जैसे साठ ट्रांसमिशन लाइन है तो बीस के बी तक होता है, फिर उसके बाद बीस से सौ तक होता है, फिर सौ से एबव हो जाएगा। जैसे अगर वोल्टेज की बात करेंगे तो साठ ट्रांसमिशन लाइन का जो वोल्टेज होता है, फिलहाल उसको जानने की ज़रूरत यहाँ पे नहीं है, क्योंकि ट्रांसमिशन लाइन का मैं क्लासिफिकेशन नहीं पढ़ा रहा हूँ। मैं ये टाइप्स ऑफ रिले हैं जो है, इम्पीडेंस रिले, देखिए डिस्टेंस रिले आपका कितने प्रकार का होता है, तीन प्रकार का, impedance relay, reactance relay, admittance relay, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या है, एक मीडियम में यूज किया जाता है, एक शॉर्ट में यूज किया जाता है और एक आपका लॉन्ग में यूज किया जाता है। तो ये चीज़ आपको जानना क्या था, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी था, ठीक है। तो डिस्टेंस रिले का जो आपका टॉपिक था वो यहीं पे आपका क्या हो जाता है, समाप्त हो जाता है। अब अगले लेक्चर में जो है डिफरेंशियल रिले और डिफरेंशियल परसेंटेज रिले हम आपको पढ़ा देंगे। तो ये आपका रिले यहीं पे क्या हो जाता है, समाप्त हो जाता है। वैसे तो there are many types of relay, instantaneous relay, inverse time relay, inverse definite minimum time relay, समझ में ऐसे कई टाइप के रिले होते हैं जो आपके सिलेबस में नहीं दिए गए हैं, नहीं तो मैं उसको भी क्या कर देता, पढ़ा देता। अब केवल एक रिले बचा है, उसको पढ़ाने के बाद जो है प्रोटेक्शन सिस्टम आपको पढ़ाना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो आज का क्लास यहीं तक, धन्यवाद।